कमल आसन पे विराजमान हंसवाहन वीणापाणी मां शारदे को नमन करता हूं। वीर परस्विनी तपस्वियों की तपोभूमि हिंदुस्तान की धरा को नमन करता हूं। भारत के वीर सपूत और सीमा पार आतंकियों से लोहा लेने वाले हिंदुस्तान के वीर सैनिकों को नमन करता हूं। आप सभी श्रोताओं को प्रणाम करता हूं। प्रिय सज्जनों, मैं आज एक स्वरचित देशभक्ति कविता के माध्यम से एक आठ वर्षीय बालक की भावनाओं को शब्दों में बांधने का प्रयास करता हूं। एक आठ वर्षीय मासूम बालक जिसके पिता आतंकियों से लोहा लेते हुए शहादत को प्राप्त हो जाते हैं, मां भारती की रक्षा करते हुए वो शहीद हो जाते हैं। और जब बालक उनकी शहादत के बारे में सुनता है, जब बालक उनकी शहादत के बारे में सुनता है तो उस आतंकवादी देश के प्रति उस बालक के मन में किस प्रकार की भावनाएं उभर कर आती है। अगर बालक के माध्यम से इस कविता में सच्ची देशभक्ति की भावना व्यक्त होती है तो आप सभी से मेरा निवेदन रहेगा कि आप इस हिंदी कविता चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके आप मुझे और मेरी कलम को, आज मुझे और मेरी कलम को देशभक्ति की कविताएं लिखने के लिए और आगे बढ़ने के लिए जरूर आदेशित करेंगे। मैं आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करता हूं और आपको इस देशभक्ति कविता से संयोजित करने का प्रयास करता हूं। बालक अपनी मां से क्या कहता है? मन मां बंदूक दिला दे, दुश्मन ने मार भगाऊं। मन मां बंदूक दिला दे, दुश्मन ने मार भगाऊं। दुश्मन ने मार भगाऊं, ए भारत रो मान बढ़ाऊं। मन मां बंदूक दिला दे, दुश्मन ने मार भगाऊं। मन मां बंदूक दिला दे, दुश्मन ने सीख सिखाऊं। बालक की भावनाओं में क्या व्यक्त होता है, अगली चार पंक्तियां निवेदन करता हूं। भारत मां का लाल पड़ा दुश्मन री कैद सड़े है। कोई सैकड़ों हजारों हमारे सैनिक और निर्दोष लोग दुश्मन देश की जेलों में पड़े हुए हैं, उनकी कोई खैर खबर नहीं है। तब बालक कहता है कि भारत मां का लाल पड़ा दुश्मन री कैद सड़े है, हो काग उड़ाती कामणियार नैना सू नीर झरे है। उन काग उड़ाती कामणियार नैना सू नीर झरे है। हो राखी के दिन बहन बिलकती कैया धीर धरे है।
अरे बरसा सूनी गोद बिलकती मावा पूत मिलाऊं, हो बरसा सूनी गोद बिलकती मावा पूत मिलाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं। आतंकवादी देश किस प्रकार की गतिविधियां करता है, अगली चार पंक्तियां व्यक्त करता हूं। अर घात लगा घुसपेट करे सूता परवार करे है, बेघात लगा घुसपेट करे सूता परवार करे है। अरे भारत रा रणजीत दिखे जद छाती फाट मरे है, बेछानर चुपके करे कुचरणी पर घर पांव धरे है। ये सदा की आदत रही है उस आतंकवादी देश की कि छानर चुपके करे कुचरणी पर घर पांव धरे है। हो भगत सिंह बन कर के मैं, हो भगत सिंह बन कर के मैं दुश्मन ने सीख सिखाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं, दुश्मन ने मार भगाऊं वे भारत रोमान बढ़ाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं। अपना देश और अपने देश का कश्मीर एक अभिन्न हिस्सा है जिस पर हमेशा उसकी नजर रही है। उसके बारे में चार पंक्तियां व्यक्त करता हूं। अरे गौरव है कश्मीर देश रो उन पर घात लगावे, ओ गौरव है कश्मीर देश रो उन पर घात लगावे। अरे आदो तो पंजाब निगल गयो फेर बाज नहीं आवे, हो फूंक मार तो जेज करे नहीं घर में ही राड़ करावे। यहाँ के लोगों को ही उकसाता है, भारत की, भारत के प्रति, भारत के विरुद्ध उकसाने का काम भी यह आतंकवादी ही करता है। तो इन पंक्तियों में कि फूंक मार तो जेज करे नहीं घर में ही राड़ करावे, और हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आ सबने समझाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं। इस कविता की अंतिम पंक्तियां पंक्तियां व्यक्त करता हूं। हो सूरवीर रणजीत देसरा ऐसे निक मत वाला, अरे सूरवीर रणजीत देसरा ऐसे निक मत वाला, अरे बिना शीश धड़ लड़े एकली भारत माँ का लाला। यहाँ की परंपरा रही है, भारत के वीर सैनिकों, सैनिक जो हैं वो बिना धड़ के भी बहुत सारे दुश्मनों को मारकर ही इस शहादत को प्राप्त होते हैं, ऐसा हमारा इतिहास कहता है कि बिना शीश धड़ लड़े एकली भारत माँ का लाला। घर घर में वीर शिवाजी है, घर घर में वीर शिवाजी है, आ दुश्मन ने याद दिलाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे भारत को मान बढ़ाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं, दुश्मन ने मार भगाऊं ए, दुश्मन ने मार भगाऊं ए, भारत रो मान बढ़ाऊं, मन माँ बंदूक दिला दे दुश्मन ने मार भगाऊं। जय हिंद, जय भारत। एक बार पुनः आप सभी के समर्पण और प्यार को नमन करता हूं, आप सभी को प्रणाम करता हूं और उन वीर सैनिकों को और उनके जज्बे को और मातृभूमि के प्रति उनके प्यार को नमन करता हूं। और एक बार पुनः आपसे निवेदन करता हूं कि आप इसी प्रकार अपना प्रेम देते रहिएगा और मुझे आगे बढ़ने के लिए हौसला प्रदान करते रहिएगा। माँ शारदे को नमन करता हूं और हिंदुस्तान की धरा और मातृभूमि को नमन करता हूं। जय हिंद, जय भारत।